यहां पर हमारा जो अनुमान था वो करीब 1600 के आसपास था लेकिन उसके सामने जो नंबर्स आए हैं टाइटन के वो आपके सामने हम एक एक करके रखते हैं मुनाफ़ा जो है वो 793 क्रोस का आया है और 776 का हमारा अनुमान था और भी नंबर्स हम लाने के कोशिश करेंगे आई है करीब एक परसेंट उपर अब स्टॉक आ चुका एक से सवाब परसेंट की तीजी यहां पर देखने को मिल रही है तो यह दूसरी बड़ी दिफ्टी कंपनी के नतीज़ों का हम वेट कर रहे थे M&M के आ चुके हैं और आप टाइटन के नंबर्स देखिए मजबूती के साथ यहां पर कारोबार होता हुआ दिखाई दे रहा है निलेश आपका फर्स्ट व्यू क्या होगा जे टाइटन के नंबर्स आए है चो तेजी आ रही है टाइटन में भी क्या करना चाहिए कोई ट मंतली टाइम फ्रेम पे जुलाए सीरीज में इस काउंटर ने काफी बड़ा आउट परफर्मेंस दिखाया था और एक बड़ा बुलिश एंगल्फिंग के अनलचिक फ़र्मेशन मंतली टाइम प्रेम पे बना है तो डेफिनेटी यह ही निकेट कर रहा है कि गोईंग फरव पर 2480 से 25100 का इमिलेट मुह हमें देखने को मिल सकता है ओके तो यह विव यहां पर बन रहा है नमबर्स पर लॉंग पोजिशन आप कांटिन्यू रह सकते हैं इस बीच अगर रेविन्यू के बात करेंगे तो वो 8,490 क्रोर के आसपास की आई है और और ओल्मूस्ट वैसे ही कुछ नमबर्स यहां पर देखने को मिल रहे हैं हमारा अनुमान था 8,900 का थोड़े नीचे आया है लेकिन यहां पर भी ग्रोथ अच्छी नजर आ रही है अनुमान के मताबिक ही इस बगत नमबर देखने को मिल रहे है मुनाफिक के फ्रेंट पर देखेंगे तो नमबर्स में एक अच्छी ग्रोथ आई है एक बार मार्जिंग के आखड़े भी आपको दिखा देते हैं कि वहां पर किस तरह के नमबर्स इस बगत देखने को मिल र रहे हैं टाइटन के इसके अलावा जो management commentary आ रही है वो भी काफी positive नज़र आ रही है यहां पर टाइटन के management के कहना है कि यह financial year काफी अच्छा रहा strong performance across the business segment देखने को मिली है आने वाले quarter के लिए भी वो positive outlook ही share कर रहे हैं और कुछ investment plans की भी यूजना यहां पर वो बता रहे हैं तो आगे के लिए भी growth outlook अच्छा नज़र आ रहा है और नतीजे भी जो हम देख रहे हैं वो हमारे अनुमान के मुता भी की स्वक नज़र आ रहे हैं